Hey viewer this is my first video ये मेरा पहला वीडियो है ऑन यूट्यूब इसमें आप देखेंगे कि मैंने ये लुक कैसे अचीव किया है। मेरा नाम है दिव्या दिव्या किर्तानिया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसमें हमने सबसे पहले लगाया है सिटाफिल। सिटाफिल का मॉइस्चराइज़र बेस्ट है फॉर ड्राई स्किन। इनका बहुत ज़्यादा ही बहुत एक्सट्रीम ड्राई स्किन था, जिसके लिए हमने सिटाफिल का मॉइस्चराइज़र यूज़ किया। ये आपको अमेज़ोन, नायका, अदर ऐप पे भी मिल जाएगा। आप ऑर्डर कर सकते हैं ऑनलाइन आसानी से। देन इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे हम, क्योंकि इनका ड्राई स्किन है, बहुत फ्लेकी रहता है स्किन। ये आया oil primer. Oil primer dry skin के लिए अच्छा रहता है। विंटर्स में दिसंबर चल रहा था तो हमारे साइड तो बहुत ज़्यादा ही ठंड रहती है दिसंबर में। ये ऑयल प्राइमर को मुझे हैंड से ही अप्लाई करना अच्छा लगता है, इसलिए मैंने हैंड से अप्लाई किया है। आप इसको ब्रश से भी कर सकते हैं, बट आधा प्रोडक्ट तो ऑयल तो उसी ब्रश में ही लग जाता है, इसलिए मैं तो हैंड से अप्लाई करती हूँ। इसको आप अच्छे से डीपेनिट्रेट करेंगे स्किन में, तो ये ग्लो भी प्रोवाइड करता है स्किन को। जैसे होता है ना ड्राई स्किन को ज़्यादा ग्लो नहीं होता। देन देन इसमें हम लगाएंगे प्रो कंसीलर एले गर्ल का। ये ऑरेंज कलर कंसीलर है या कलर करेक्टर आप जो भी इसको कह सकते हैं। ये बहुत अच्छी पिगमेंटेशन हाइड करता है। इससे आफ्टर मेकअप आपका पिगमेंटेशन बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। देन ये ये तो लोकल ब्रश ही है, कोई ज़्यादा एक्सपेंसिव कोई ब्रश नहीं है। बस ब्लेंडिंग अच्छा करेंगे हम इससे धीरे धीरे। ये इसमें मैंने वीडियो फास्ट चला रखा है, बट मैंने बहुत ही स्लो बहुत ही स्लो हैंड से यहाँ पे इस कंसीलर को ब्लेंड किया था। धीरे धीरे ब्लेंड करेंगे। इनको पिगमेंटेशन अंडर आए थोड़ा, माउथ पे, चिक्स पे भी हल्का फुल्का था, थोड़ा अंडर टोन है इसलिए होता भी है थोड़ा बहुत। देन हम अच्छे से इसको अप्लाई करेंगे, जिससे अच्छे से आपकी हाइड हो जाएगी पिगमेंटेशन। नहीं तो क्या होता है कि वो ग्रे हो जाता है उसी वजह से। यही रीज़न होता है कि हम अच्छा करेक्टर नहीं लेते या तो हम उसको अच्छे से ब्लेंड नहीं करते। देन यहाँ पे आया आइवरी शेड क्रायोलान का सुप्रा कलर पैलेट से। इसको हम आईज़ पे अप्लाई करेंगे एक बेस देने के लिए। अच्छे आई मेकअप के लिए अच्छा बेस तो बहुत ज़रूरी होता है, तो इसलिए हम इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे आईज़ पे। ये मैंने फ्लैट ब्रश लिया है, ये भी लोकल ही है, कोई ब्रांडेड नहीं है। मैं ज्वेलरी बता देती हूँ, ज्वेलरी है फ्रॉम मीशो। बहुत ही अच्छा ज्वेलरी सेट मेरे को प्रोवाइड हुआ था मीशो से। कुछ कुछ चीज़ें तो मीशो पे बहुत अच्छी आप ले सकते हैं, मैं लिंक दे दूँगी इसका, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें तो मुझे <laughs> अच्छी नहीं लगी क्योंकि वो चीप आती है और चीप तो फिर क्वालिटी भी नहीं आती। लेकिन ये सेट बहुत अच्छा आया था। मैंने दो सेट मंगाए थे ज्वेलरी के मीशो से, लेकिन बहुत अच्छे आए थे दोनों ही। देन इसको हम अच्छे से एक आर्च की शेप देते हुए आईब्रोज़ को इसको अच्छे से अप्लाई करेंगे। देन फ्लैट ब्रश ही है, फ्लैट ब्रश से अप्लाई कर रहे हैं, सिंपल सिंपल, कोई ज़्यादा कोई हार्ड काम नहीं करना हमको इसमें।
ये ऊपर की साइड से थोड़ा आईब्रो को शेप देंगे। इनको थोड़ा सा डाउन आईब्रो पसंद है, हल्की सी, लेकिन फिर भी मैंने हल्की पॉइंटेड रखी थी। ये सेंटर में भी सेंटर पार्टीशन कर दिया आईब्रोज़ का। देन अच्छे से अप्लाई करेंगे फ्लैट फ्लैट ब्रश से। इसको हम स्मज करेंगे ब्यूटी ब्लेंडर से। ये ब्यूटी ब्लेंडर है पीएसी का। पीएसी का मिनी ब्यूटी ब्लेंडर, ये आपको नायका पे मिल जाएगा। कुछ चीज़ें हमें होता है ना कि अच्छी रखनी पड़ती है, एप्लीकेशन टूल अच्छे नहीं रखोगे तो काम अच्छा होगा ही नहीं, तो इसीलिए आपको टूल्स तो एटलीस्ट अच्छे रखने ही है।
देन इसलिए आपको अच्छे ही टूल्स यूज़ करने चाहिए, जिससे कि हमारा वर्क जो है वो थोड़ा क्रिएटिव लगे और अच्छा लगे।
इसको ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। ये डैम ब्यूटी ब्लेंडर है, वेट होना चाहिए हल्का सा तो अच्छा ब्लेंड होता है। आइवरी शेड बहुत अच्छा शेड है फॉर आई मेकअप बेस बनाने के लिए। अगर आपके पास कंसीलर है, लिक्विड कंसीलर, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने लिया ब्यूटी ग्लेज की पैलेट से, पर्पलिश सम पिंकिश शेड था, मिक्सअप सा शेड है थोड़ा। उसको हम आउटर कॉर्नर में फिल करेंगे। ये ना तो प्रॉपर पर्पल है ना प्रॉपर पिंक है, तो इसको यहाँ पे हम आउटर कॉर्नर में फिल करेंगे, मतलब सॉरी ब्लेंड करेंगे अच्छे से। Blending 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 lightly hand से करना है। मैंने बहुत इसमें फास्ट दिखाया है, ये बहुत फास्ट चल रही है वीडियो, बट मैंने रियलिटी में बहुत धीरे धीरे आराम आराम से किया था। आई मेकअप आपको आराम से टाइम लेके करना होता है। अगर आप फास्ट मोशन में करोगे फटाफट की जल्दी बस हो जाए पूरा, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गलती तो हो ही जाएगी। इसलिए आईब्रो को ऊपर से होल्ड करते हुए जहाँ से उसका पॉइंटेड होता है आईब्रो, वहाँ से ये कंसीलर है लिक्विड स्विस ब्यूटी का, इससे हमने कट क्रीज़ करेंगे। ये कट क्रीज़ के लिए बहुत अच्छा, बहुत अफोर्डेबल, बहुत ही अच्छा कंसीलर है। इससे हमने आर्च बनाया है। आर्च हमने फ्लैट ब्रश लिया है, ये भी नॉर्मल कोई लोकल लोकली ब्रश है, कोई ब्रांडेड नहीं है। दोनों साइड आर्च बनाएंगे। ये भी लोकली ब्रश है, मैंने अमेज़ोन से परचेज़ किए थे, लेकिन बहुत अच्छे चलते हैं। आप ब्रांडेड हो चाहे लोकल हो, अच्छा काम होना चाहिए। ये रिवोल्यूशन की पैलेट है, ये मेरे को फ्री ऑफ कॉस्ट मिली थी, मतलब मैंने एक पैलेट ख़रीदा था रिवोल्यूशन का तो उसके साथ आई थी। इसमें गोल्डन शेड है, बड़ा अच्छा, वो बहुत अच्छा पिगमेंट है उसका, मेटलिक शेड है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बाकी आप अफोर्डेबल में स्विस ब्यूटी का भी यूज़ कर सकते हो। इसको अच्छे से ये जहाँ पे हमने कट क्रीज़ किया है फ्लैट ब्रश से, ये सेकंड फ्लैट ब्रश है, दो तीन फ्लैट ब्रश हैं उस पैलेट में, मतलब सॉरी हाँ, तो फिर ये पर्पल शेड है ब्यूटी ग्लेज की पैलेट से। अब हम इसको अच्छे से आउटर कॉर्नर में ही ब्लेंड करेंगे। थोड़ा थोड़ा ही ब्लेंड करना है, आपको बाहर नहीं निकालना है, ध्यान रखना है, मेक श्योर कि आपका आईब्रो से बाहर न ना जाए। अगर आपका आईब्रो से बाहर चला जाता है तो आईज़ खोलने के बाद वो बहुत ही गंदा लगता है कि जैसे हमें पत्ती जैसा कुछ बना दिया है, इसीलिए।
तो ये है इन कलर्स का काजल। ये भी लोकल काजल है, मैंने यहीं से परचेज़ किया था, शायद ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा, बट मैंने तो यहीं से लिया था मार्केट से। ये बहुत ही अच्छा काजल है, ये लॉन्ग लास्टिंग रहता है। ये स्विस ब्यूटी की लैशेज़ हैं, ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ की थी। आई थिंक ये वन टेन और नाइन्टी समथिंग की आती हैं। ये आई ग्लू है, ये भी लोकल है, ये फिफ्टी रुपीज़ का आता है। ये आ, हमारे फिटमी के फाउंडेशन है, आप सबको पता ही होगा। नंबर्स हैं दो, एक डार्क है एक लाइट है। इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स करके यहाँ पे अच्छे से इनकी शेड का बना के, आपको ज़्यादा नहीं लेना है कि वाइटिश हो जाएगा तो फिर गंदा लगता है। वो, वो मेरे क्लाइंट को वाइटिश लुक चाहिए भी नहीं था, उनको उन्होंने बोला था कि जैसे मैं हूँ मैं ऐसी लगनी चाहिए, इसलिए हमने नेचुरल ही लुक रखा है। सो ये दोनों को अच्छे से देखो कितना अच्छा ग्लो आ रहा है उस ऑयल प्राइमर की वजह से। ये सब ऑयल प्राइमर की वजह से ही ज़्यादा लुक आ रहा है। तो उन्होंने कहा कि थोड़ा डाउन हो रहा है, थोड़ा सा शेड बढ़ा दीजिए, तो मैंने थोड़ा सा लाइट किया था। और यहाँ पे अच्छे से ब्लेंड करेंगे। ये ब्रश पी पी ए सी का ब्रश है और ये पैलेट मैंने अमेज़ोन से ही परचेज़ किया था। ये पी ए सी का बहुत अच्छा ब्लेंडिंग ब्रश है। अभी तक मैंने इससे अच्छा ब्रश वैसे देखा नहीं, बहुत अच्छे मेरे पास हैं कई सारे ब्रांड के ब्रशेज़, लेकिन इससे अच्छा ब्रश नहीं है। ये बहुत अच्छा ब्लेंड करता है, बहुत अच्छा प्रोडक्ट भी बहुत अच्छे से इसमें वो ब्लेंड होता है। नहीं तो दूसरे ब्रश में क्या होता है कि ब्रश में ही लगा रहता है, ब्रिसल्स अच्छे नहीं होते उसके। इसको अच्छे से नेक एरिया में भी सब में जगह में ब्लेंड करेंगे। अगर आप चाहते हो कि हेयर do की वीडियो बनाओ तो प्लीज़ मुझे कमेंट करिएगा। यहाँ पे हमने अच्छे से ब्लेंड किया। ये दो ब्यूटी ब्लेंडर आए थे उसमें पीएससी में, तो ये मैंने सेकंड ब्यूटी ब्लेंडर उठाया है ब्लेंड करने के लिए। मुझे छोटा ही ब्यूटी ब्लेंडर अच्छा लगता है कि वो चलाना ईजी होता है, तो बड़े में थोड़ा सा मेरे को मतलब मेरे को छोटा ही सही लगता है, इसलिए तो मैं छोटा ही यूज़ करती हूँ। ये मैंने छोटा यूज़ किया है यहाँ पे अच्छे से डैबिंग मोशन में। ये मैंने फास्ट चला रखा है वीडियो, लेकिन मैंने धीरे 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 किया था, बहुत आराम आराम से। मतलब आपका प्रोडक्ट चाहे चीप हो चाहे आपका हाई हो, थोड़ा आप आराम से उसको टाइम लेके करेंगे फिनिशिंग से तो वो अच्छा ही लगेगा। ये यहाँ पे आया स्विस ब्यूटी का कंसीलर अगेन, जिससे हमने कट क्रीज बनाया था। इसको under eye sorry inner corner में, अंडर आई इनर कॉर्नर में और आउटर कॉर्नर में दोनों जगह थोड़ा थोड़ा लगाएंगे। इसमें ज़्यादा नहीं लगाया मैंने, बहुत लिटिल बिट क्वांटिटी थी इसकी। इसको अच्छे से लगाएंगे, अच्छे से एप्लीकेशन करेंगे इसकी यहाँ पे उसी ब्यूटी ब्लेंडर से अच्छे से, बिल्कुल डैबिंग मोशन में। आपको डैबिंग मोशन में करना होता है, अगर आप उसको रगड़ोगे या फिर आपको उसको हार्श मतलब थोड़ा हार्डली करोगे तो उससे क्या होगा, प्रोडक्ट इधर से उधर शिफ्ट हो जाएगा। ये यहाँ पे फिटमी का लूज़ पाउडर है, बहुत अच्छा लूज़ पाउडर है ये फिटमी का। मैंने दी तो मैं इसको आई थिंक छः सात साल से यूज़ करी तो बहुत अच्छा लूज़ पाउडर है। ये ब्रश ये भी लोकल है, ये भी <laughs> मैंने कोई ब्रांडेड नहीं उठाया है, ये भी बहुत लोकल ब्रश है। ये I think three hundred something का एक पूरा था। ये इनसाइट की कलर करेक्टर व्हील है, इसमें से मैंने ये डार्क शेड पिक किया है कॉन्टोर के लिए। नोज़ कॉन्टोर करेंगे इससे हम, इससे चिक्स कॉन्टोर भी करेंगे।
थोड़ा लाइट कॉन्टोर चाहिए था उनको, चाहिए भी था और कुछ उसका, उनका फेस बहुत थोड़ा फ्लैट है, इसलिए मैंने ज़्यादा कॉन्टोर किया भी नहीं है कि बहुत लाइट सा कॉन्टोर हो। बहुत ही लाइट कॉन्टोर करेंगे। इसको भी डैबिंग मोशन में अपर अपर डायरेक्शन में चलाएँगे। नोज़ पे भी बहुत सी लाइट स्लाइटली चलाना है हमें, नहीं तो क्या होता है कि नोज़ डार्क डार्क लगती है बहुत ज़्यादा। इसको हल्का हल्का ही डैबिंग मोशन में। यहाँ पे फिर हमने ब्यूटी ग्लेज की पैलेट से पर्पल शेड पिक किया है, जो हमने आइज़ में आउटर कॉर्नर में लगाया था, सेम शेड है। ब्रश ये भी लोकल ही है, स्टा, स्टार मेकर या स्मार्ट मेकर ऐसे ही कुछ ब्रांड है ये, येलो जो रेड कलर के ब्रश हैं हमारे। देन ये हमारी आ, मैंने हाइलाइटर लगाया था थोड़ा सा। हाइलाइटर आप आगे देख लीजिएगा, सेम हाइलाइटर मैंने यहाँ पे दिया था इनर कॉर्नर में कि जिससे थोड़ी डिफाइन लगे आईज़। ये मिस रोज़ की पैलेट से ब्लशर है, हल्का ही, इसका पिगमेंट बहुत अच्छा है, बहुत चीप है लेकिन बहुत अच्छा है। ये I think three hundred around की कॉस्ट में था, मैंने बहुत पहले लिया था। इसको कम ही यूज़ करती हूँ लेकिन बहुत अच्छा पिगमेंट है इसका, बहुत ही अच्छा। यूज़ तो कम नहीं, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं करती, बहुत कम भी नहीं करती, लेकिन करती रहती हूँ। अच्छा पिगमेंट है इसका काफ़ी। चिक्स पे हल्का हल्का ही देंगे, उनको ज़्यादा नहीं चाहिए था, उन्होंने बोला था ना कि नेचुरल लुक रखना है, तो इसलिए मैंने ज़्यादा नहीं दिया था। ये हाइलाइटर, हाइलाइटर ऐसी चीज़ है कि जैसे आपका पूरा फेस पे मेन, मुझे तो मेन वही लगता है कि हाइलाइटर, उससे ही ग्लो आना है, उससे ही शाइन आनी है, तो इसीलिए हाइलाइटर तो अच्छा ही परचेज़ करना चाहिए। आप इसमें अफोर्डेबल में वेट एंड वाइल्ड या फिर मैबलिन वगैरह का भी ले सकते हैं। देन ये ये भी लोकल ब्रश है, इसकी लोकल ब्रश की हेल्प से मैंने ये एप्लीकेशन किया है इसका। लिप्स पे, चिन पे, चिक्स, जहाँ पर भी आपके हाईलाइटेड एरियाज़ हैं सब में अच्छे से करेंगे। अब आता है नंबर आईब्रो का। ये ब्रश तो मैबलिन का है, मैबलिन क्लॉसल के साथ आया था, काजल के साथ, मतलब जेल काजल के, लेकिन मैंने ये सेम पिगमेंट उठाया था इन कलर्स का। देन ये आया यहाँ पे कलर क्वीन का लाइनर, लिक्विड लाइनर। ये बहुत अच्छा लाइनर है, अफोर्डेबल में, वन टेन समथिंग का मिला था मुझे तो। और ये स्विस ब्यूटी की लिप लाइनर है, lip pencil, sorry lip liner और लिप पेंसिल। ये इसको अच्छे से शेप देते हुए हम इनको थोड़ा, मतलब जैसे नेचुरल लुक चाहिए था तो उन्होंने बोला था कि लिप ओवर मत बनाना, जो है मेरे सिंपल लिप्स वही चाहिए, तो हम वही रखेंगे। बस उनको शेप दे देंगे थोड़ा सा, हल्का हल्का हमने शेप लिया। और ये लिपस्टिक इसमें थोड़ा पिंकिश लग रहा है, लेकिन ये मरून था थोड़ा।
मरून शेड था। ये लिक्विड लिपस्टिक ये लोकल ही है, मैंने कोई ब्रांडेड नहीं यूज़ किया है। ये भी मैंने नॉर्मल मार्केट से परचेज़ किया था, आपको वन टेन, वन ट्वेंटी या फिर टू ट्वेंटी के अराउंड मिल जाएगा आराम से, या ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप फेसेस कनाडा की ले सकते हैं, उनकी बहुत अच्छी लिपस्टिक है। यहाँ पे मैंने छोटा सा हैक किया था, ये मेरे पास सेम कलर का बिंदी नहीं था तो मैंने येलो कलर की बिंदी पे लिपस्टिक लगा के सेम कलर का बिंदी बना दिया था। उनको उन्होंने बोला कि मुझे लिप्स से ही मैच बिंदी चाहिए, तो फिर मैंने कहा कि चलो इस मैचिंग बिंदी तो नहीं है, लेकिन ऐसे आप कर सकते हैं, कोई भी लिपस्टिक की बिंदी बना सकते हैं। तो जब आपने यहाँ तक देख ही लिया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और लाइक भी कर दीजिएगा and share please. Okay, thank you for watching. अगर आपको अच्छी लगती है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Okay, bye.